यदि आपके जीवन में भी कोई कठिन दौर चल रहा है, आप उस परिस्थिति पर विजयी हो जाएंगे।
जिस भी क्षेत्र में ये स्ट्रगल कर रहे हैं यीशु नासरी के नाम से वो स्ट्रगल इनके लाइफ से चला जाए।
Hindi Bible message prayer centre में आपका स्वागत है। रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे प्रेयर टावर के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं। लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि स्थिर रहें। हम में से बहुत से भाई बहन हैं जब वो विपरीत समय से होकर गुजरते हैं, जब उनके जीवन में कठिन समय आता है, कठिन दौर आता है, तो ऐसे समय में वो डगमगाने लगते हैं, वो स्थिर नहीं रह पाते। और जब वो स्थिर नहीं रह पाते तो अपने जीवन में प्रतिफल नहीं पाते, उनके जीवन में फिर काम नहीं हो पाता। तो यदि आपके जीवन में भी कोई संघर्ष चल रहा है, यदि आपके जीवन में भी कोई कठिन दौर चल रहा है, तो ऐसे समय में आपको स्थिर रहना बहुत ही आवश्यक है। चाहे आप किसी भी परीक्षा से होकर गुजर रहे हो, चाहे दुष्ट ने आपको परीक्षा में डाल दिया हो, या फिर आपके विश्वास की परख हो रही हो, चाहे कुछ भी आपके जीवन में क्यों नहीं हो रहा, लेकिन ऐसे समय में आपको अपने आप को स्थिर करना है। और यदि आप स्थिर बने रहे तो निश्चय आप उस परिस्थिति पर विजयी होंगे। प्रभु आपका साथ देंगे और प्रभु आपको विजयी करेंगे। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे याकूब की किताब उसका एक अध्याय और बारह पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
धन्य है वह मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि वह खरा निकलकर जीवन का वह मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिज्ञा प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों से की है। Amen.
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है, याकूब कहते हैं कि धन्य है वह व्यक्ति जो परीक्षा के समय में स्थिर बना रहता है, जो दृढ़ बना रहता है, जो मजबूत बना रहता है जब वो परीक्षा से होकर गुजरता है, क्योंकि यदि वो स्थिर बना रहा तो वो खरा निकलेगा, और खरा निकलने के बाद उसे वो मुकुट परमेश्वर देगा, जीवन का मुकुट, उसे प्रतिफल मिलेगा, जीवन का मुकुट। मुकुट किसके सर पे रखा जाता है? जो विजयी होता है, जो राजा होता है, उसके सर पर मुकुट रखा जाता है। आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा, यदि आप स्थिर बने रहे तो परमेश्वर आपको राजा की तरह आपके सिर पर वो मुकुट को रखेगा। आप विजयी होंगे यदि आप स्थिर रहे। हम लोग देखते हैं पतरस के जीवन में, पतरस जिसने प्रभु यीशु मसीह का इनकार किया, वो परीक्षा में गिर गया। वहां पर वो डर के कारण परिस्थितियों को देखकर घबरा गया, डर गया और उसने यीशु मसीह का तीन बार इनकार कर दिया। उसके बाद वो वापस आ गया, यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ा दिया गया। लेकिन आप जानते हैं पतरस अपने काम पर वापस चला गया।
लेकिन जब प्रभु यीशु मसीह उसके पास आते हैं, मुर्दों में से जी उठकर प्रभु यीशु मसीह उससे बात करते हैं, प्रभु यीशु मसीह उससे कहते हैं क्या तू मुझसे प्रेम करता है? वो कहता है हाँ प्रभु मैं तुझसे प्रेम करता हूं। प्रभु कहते हैं जा मेरी भेड़ों को चरा। कहने का क्या मतलब है? यहां पर यह पतरस हिम्मत नहीं हारता, यह पतरस स्थिर बना रहता है, यह पतरस अपने आप को हानि नहीं पहुंचाता, यह पतरस आत्महत्या नहीं करता है, यह पतरस स्थिर बना रहता है। हालांकि इससे गलती तो हो गई, लेकिन ये स्थिर है। ये अपने काम पर तो चला गया, लेकिन ये स्थिर है। इसने अपने आप की हानि नहीं की यहूदा की तरह। गलती तो यहूदा ने भी की थी, पतरस की तरह गलती यहूदा ने भी की थी, जबकि उसके लिए तो वैसा ही लिखा हुआ था, लेकिन उसने अपने आप को मार डाला, अपने आप की आत्महत्या कर दी। वो स्थिर नहीं रहा। उस परीक्षा के दौर में, उस टेम्पटेशन में, उस कठिन दौर में, उस विपत्ति के समय में वो स्थिर नहीं रह पाया, उसने अपने आप को मार डाला। आज बहुत से भाई बहन हैं जिनके मन में यह विचार आता है कि वो मर जाएंगे। इस परिस्थिति को देखकर, इस कठिन समय को देखकर, इस संघर्ष को देखकर उनके मन में यह विचार आता है कि मरना ही बेहतर है। परंतु आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि यदि आप पतरस की तरह स्थिर रहे, यदि आपने अपने जीवन को स्थिर रखा, इस परीक्षा के दौर में भी प्रभु आपको शिरोमणि ठहराएगा। प्रभु आपके सिर पर जीवन का मुकुट रखेगा। हम यूसुफ के जीवन में देखते हैं, वो विपरीत समय से होकर गुजरा, लेकिन स्थिर बना रहा, स्थिर बना रहा, प्रभु में बना रहा। चाहे कुछ भी उसके जीवन में नजर नहीं आ रहा, कई सालों तक कुछ भी नजर नहीं आया, लेकिन वो प्रभु में विश्वास में स्थिर बना रहा। और जब वो स्थिर बना रहा तो परमेश्वर ने उसे अपने दान वरदानों से भरा। तो जब परमेश्वर ने उसे अपने दान वरदानों से भरा तो परमेश्वर ने उसे फिर शिरोमणि भी ठहराया, ऊंचे पद पर नियुक्त किया। कारण क्या था? क्योंकि ये परमेश्वर में स्थिर बना रहा। परीक्षा के दौर में भी, संघर्ष के समय में भी, कठिन समय में भी इसने परमेश्वर को नहीं छोड़ा। ये प्रभु के पीछे चलता रहा, ये परमेश्वर में स्थिर बना रहा। हर एक परीक्षा में, हर एक टेम्पटेशन में, हर एक परख में ये स्थिर रहा। आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा, आपको भी स्थिर रहना है। और यदि आप स्थिर रहे इस कठिन समय में, इस विपरीत समय में, इस निराशा के समय में, इस बीमारी के समय में, यदि आप स्थिर बने रह गए तो मेरा विश्वास है कि प्रभु आपके सिर पर जीवन का मुकुट रखेगा। आप उस परिस्थिति पर विजयी हो जाएंगे। प्रभु आपको शिरोमणि ठहराएगा, प्रभु आपको आगे बढ़ाएगा, क्योंकि हमारा परमेश्वर ऐसा ही है जो उसमें स्थिर रहता है, उसके सिर पर जीवन का मुकुट रखता है, उसे विजयी करता है। आपको स्थिर रहना है। परिस्थितियां विपरीत हैं, स्थिर रहना है। इस बात पर हमेशा विश्वास करना है कि मुझे स्थिर बना रहना है, स्थिर बना रहना है।
सो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। यदि आप विपरीत समय से होकर गुजर रहे हैं तो आपको क्या करना है? आपको स्थिर बने रहना है। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
सभी को जय मसीह की। मेरा नाम रंजना है, मैं मिरज महाराष्ट्र से हूँ। पिता परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ क्योंकि उसने हमारे जीवन में अनेक अद्भुत कार्य किए हैं और भरपूर आशीषें दी हैं। सुबह शाम की प्रार्थना की जो प्रेयर्स है, मैसेजेस है पी के ब्रदर के, वो मैं लास्ट एक बरस से कंटिन्यूसली देख रही हूँ। और ये जो मैसेजेस है वो बहुत इजी एक्सप्लेनेशन रहता है और ध्यान रखने के लिए भी पॉइंट वाइज बहुत ही उपयोगी है, जो हमें खुदा परमेश्वर के नज़दीक ज़्यादा से ज़्यादा लाते हैं और उसके सानिध्य में, उसके प्रेजेंस में हर वक्त रहने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। और अमृता सिस्टर जो प्रेयर करती है उससे भी हमें जिंदा खुदा के साथ विश्वास में ज़्यादा बढ़ने के लिए प्रोत्साहन मिलता है और हमें हर चीज़ और हर आशीष से प्रभु परमेश्वर ज़्यादा से ज़्यादा बरकत देकर इस दुनिया में जीने के लिए मजबूत करता है। आज मेरी ये गवाही है कि मेरी बेटी यूके में मास्टर्स फिजियोथेरेपी में पढ़ रही है और जून 26 को उसका फाइनल सेमेस्टर का रिज़ल्ट आने वाला था, लेकिन कुछ वजह से उसका वो रिज़ल्ट नहीं आया, पेपर ही नहीं चेक किया क्योंकि जो कोड नंबर रहता है प्रेजेंटेशन का, उसके साथ उसका नाम भी वहाँ पे लिखा गया था बाय मिस्टेकली। और हम लोग बहुत टेंशन में आ गए क्योंकि एक्चुअली उसने एजुकेशनल लोन लेके आगे की पढ़ाई कर रही है। हमें और दूसरा कोई चारा नहीं था, बस परमेश्वर पे विश्वास रखना, धीरज के साथ अपनी प्रार्थना और विनती उसको बताना, यही हमारे पास चारा था। और प्रभु का शुक्र है और धन्यवाद है कि उस दिन 26 और 27 जून को जो प्रेयर मैसेजेस थे सुबह शाम के दो दिन में, वो सब यही हमें बता रहे थे कि आपके मार्ग में प्रकाश होगा, प्रभु आपको न तजेगा, आपकी हानि नहीं होगी और दूसरों को क्षमा करना सीखे, क्षमा करें। और ये जो मैसेजेस थे, इन मैसेजेस को अप्लाई करके हमने अमृता सिस्टर के साथ प्रार्थना की और मैंने मैसेज में प्रेयर रिक्वेस्ट भी भेजी थी।
ये जो 24 घंटे थे वो हमारे लिए बहुत क्रूशल थे। नेक्स्ट डे में 27 तारीख को 12 बजे दोपहर में जो सुपरिंटेंडेंट मेन रहते हैं उनका मेल आया मेरे बेटी को कि एक्चुअली उसने भी उन्हें मेल भेजा था कि मेरा पेपर चेक नहीं किया हुआ है और रीज़न क्या हो सकता है करके। और हम सब लोग प्रेयर कर रहे थे कि खुदा बाप करे और उन सब इंस्ट्रक्टर्स और एग्जामिनर्स का मन फिराए। और really God is very gracious to us. आणि वो जो हेड है उन्होंने उसको मेल भेजा कि आपका पेपर चेक कर रहे हैं करके, and in short time you will get your result. And really we were thankful to the Lord for his mercies upon all of us, specially on my daughter. And 27 तारीख को दोपहर साढ़े बजे बारह बजे हमें उसका नतीजा मिला और वो फर्स्ट क्लास में अच्छे से पास हो गई। मैं प्रभु परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ और पीके ब्रदर और अमृता सिस्टर उनका और उनके मिनिस्ट्री के पूरे टीम का भी धन्यवाद करती हूँ और जो जो लोग हमारे लिए प्रेयर करते हैं उनके लिए कि सब लोगों ने कंटिन्यूसली हमें अपनी प्रेयर में खुदा के सामने अपलिफ्ट किया और उसने हमें बहुतायत से आशीर्वादित किया। आमीन।
आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। यदि आज आप किसी भी समस्या और परेशानी में हैं, मेरे साथ मिलकर प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह आपको छुटकारा देंगे। आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं सामर्थी दयालु पिता, हम आपका आदर करते हैं, आपका आदर करते हैं पिता, क्योंकि आप भले और अच्छे पिता हैं। आप हमसे प्यार करते हैं और आप हमारी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं। हम आपके लिए बहुत ही वैल्यूबल हैं, हम आपके लिए प्रीशियस है प्रभु, क्योंकि आपने प्रभु हमारी वैल्यू को प्रभु बढ़ाया, क्योंकि तूने हम पापियों के लिए अपने आप को दिया परमेश्वर। जब हम पापी ही थे प्रभु, तब तूने अपने प्यार को प्रभु प्रकट किया। प्रभु धन्यवाद उस अगापे प्यार के लिए प्रभु जो तूने किया परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ आज जितने भी लोग हमारे साथ प्रभु इस subah ki prathna में शामिल हैं, अब हम हर एक के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं, क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं और आपकी संगति में बने रहना उन्हें अच्छा लगता है, उन्हें भाता है, क्योंकि आप उनसे बातचीत करते हैं। परमेश्वर, ये यदि आज निराश हैं, कोई भी ऐसी बात जो इनके मन को दुखी कर रही है, परेशान कर रही है, या फिर कोई भी ऐसी बात जिसे सोचकर प्रभु ये बहुत ही ज्यादा व्याकुल हो रहे हैं कि अब आगे क्या होगा प्रभु, या फिर वो बीमारी में, कर्जे में, फाइनेंशियली
और प्रभु अपने बच्चों के जीवन में बहुत सी समस्याओं को देख रहे हैं, तो प्रभु आज ये सुंदर सुबह में यीशु नासरी के नाम से हम हर एक क्षेत्र में जब ये भाई बहन स्ट्रगल कर रहे हैं, यीशु के नाम से उन सारी प्रॉब्लम से कहते हैं जाओ इनके जीवन से, इनके बच्चों की लाइफ से, इनके बिजनेस से, इनकी जॉब से, इनकी स्टडी से निकल कर जाओ यीशु के नाम से। खुदावंद धन्यवाद, क्योंकि तू अपने लोगों के साथ में रहता है, क्योंकि तूने अपने लोगों को अधिकार दिया है। और धन्यवाद परमेश्वर, आज उसी अधिकार को इस्तेमाल करते हुए प्रभु आपके लोगों के जीवन के हर एक प्रॉब्लम को हम कहते हैं यीशु के नाम से जाओ इन्हें छोड़कर इसी वक्त यीशु के नाम से। प्रभु हम आदर, आदर करते हैं, आदर करते हैं इस बात के लिए प्रभु कि आप हमारे जीवन का हिस्सा हैं। और धन्यवाद परमेश्वर की एक न्यू आइडेंटिटी प्रभु तूने हमें दिया, we are the citizen of heaven Lord. धन्यवाद परमेश्वर के हम स्वर्ग के नागरिक हैं, हमारी पहचान को तूने बदल दिया परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते पिता। और आज जितने भी लोग हमारे साथ इस सुबह, subah ki prathna में शामिल हैं, हम सब धन्यवादी हैं प्रभु। रात भर आपके पंखों की आड़ में हम सुरक्षित रहे प्रभु, धन्यवाद करते हैं। और आज के दिन में प्रभु जो कुछ भी काम आपके लोग करने जा रहे हैं, जिस भी काम पर ये हाथ लगाए वो काम सफल हो प्रभु। जो योजनाएं आज के दिन में बनाई गई हैं प्रभु यीशु के नाम से वो सफल हो। और परमेश्वर आपकी इच्छा हर एक के जीवन में पूरी हो पिता, सारी बातें मिलकर इनके जीवन में भलाई को उत्पन्न करे प्रभु। धन्यवाद करते हैं। तेरा वचन कहता है कोई भी दुख कोई भी विपत्ति तेरे घर के निकट नहीं आएगी। धन्यवाद परमेश्वर की कोई भी दुख और कोई विपत्ति प्रभु इनके, इनके बच्चों के, इनकी फैमिली के निकट नहीं आएगी, क्योंकि तेरा वचन इस बात को कहता है, क्योंकि तूने हमसे स्नेह किया है प्रभु। हम धन्यवाद करते हैं प्रभु, आपके वचन का आदर करते हैं। सुबह में आपने अपने वचन से बातचीत किया है यीशु, आपका धन्यवाद पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु जो अपनी परीक्षाओं में स्थिर रहते हैं परमेश्वर पिता, आप प्रभु उनके लाइफ में अपने बड़े अद्भुत मिरेकल को दिखाते परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जब ये टेम्पटेशन में है, प्रॉब्लम्स में है, कर्जे में है, फाइनेंशियली बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं प्रभु, अपने रिलेशनशिप में स्ट्रगल कर रहे हैं प्रभु, इनके बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं, या फिर जिस भी क्षेत्र में ये स्ट्रगल कर रहे हैं यीशु नासरी के नाम से वो स्ट्रगल इनके लाइफ से चला जाए परमेश्वर। इस समय आप इन्हें स्थिर करें प्रभु। आपका वचन क्या इनसे बातचीत करता है, उस वचन के ऊपर प्रभु ये निर्भर होने पाए पिता। तेरा वचन कहता है कि मनुष्य के ज्ञान पर नहीं परंतु परमेश्वर की सामर्थ्य पर निर्भर हो प्रभु। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता इस समय परमेश्वर हर एक जन प्रभु तेरी सामर्थ्य पर निर्भर हो पिता, क्योंकि प्रभु तेरा वचन जो हमने सुना प्रभु बड़े बड़े ध्यान से प्रभु तेरे लोगों ने आपके वचन को आदर देकर उसे अपने हृदय में रिसीव किया प्रभु। मैं दुआ करती हूँ पिता, जब उन्होंने सुना कि जो मनुष्य प्रभु तुझ में स्थिर रहता है परमेश्वर पिता, प्रभु आप उसे उसके जीवन में खरा निखारते हैं और जीवन का मुकुट उसे देते हैं परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी आज जीवन के हर एक क्षेत्र में आप इन्हें स्थिर करें ताकि ये खरे निकल कर प्रभु उस रिवॉर्ड को, उस मुकुट को पा सके परमेश्वर जो आपने रखा है परमेश्वर पिता। जीवन के हर एक क्षेत्र में प्रभु ये रिवॉर्ड को आपसे पाए परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ इस समय पिता जितने लोग प्रभु जी बहुत ही टफ टाइम से, बहुत ही बहुत ही हार्ड टाइम उनके जीवन में परमेश्वर पिता, जब उनको नहीं समझ में आ रहा है कि वो अपने जीवन में क्या करे, परंतु पिता जो तुझ पर विश्वास करता है प्रभु, तो उसे स्थिर रहने के लिए भी सामर्थ्य प्रदान करता है पिता। यीशु इन भाई बहनों को, इनके बच्चों को, इनके जिनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु, जिन्हें ये देखते हैं कि वो बहुत निराश हैं प्रभु, उन्हें आप स्थिर करें परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु। विशेष रूप से परमेश्वर प्रभु ये अपने जॉब में स्ट्रगल कर रहे हैं प्रभु, इनके लाइफ पार्टनर स्ट्रगल कर रहे हैं परमेश्वर पिता। प्रार्थना है प्रभु हर एक जन की आप सहायता और मदद करें परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु। प्रभु जब यूसुफ प्रभु बहुत सी समस्याओं से होकर गुजरा, परंतु प्रभु वो स्थिर रहा और स्थिर रहने के द्वारा वो खरा निकलकर मिस्र देश का प्रधानमंत्री बना। उसी प्रकार परमेश्वर प्रभु ये हर एक जन प्रभु अपनी परीक्षाओं में स्थिर रह सके परमेश्वर पिता। प्यारे खुदावंद धन्यवाद, आप इन्हें खरा निखारे प्रभु, ये प्रभु निखरते चले जाएं परमेश्वर पिता। आज जितने भी लोग प्रभु इस सुबह में प्रभु वीकनेस को महसूस कर रहे हैं प्रभु, जो चलने फिरने में उन्हें दिक्कत होती है, खड़े रहने में उन्हें प्रॉब्लम होती है पिता, मैं प्रार्थना करती हूँ हर एक वो दिक्कत, हर एक वो परेशानी, हर एक वो दर्द, वो बीमारी जो इनके शरीर को कमजोर, दुर्बल और घायल कर रही है प्रभु यीशु के नाम से हम उन बीमारी को, उस घाव को, उस चोट को, उस दर्द को आज्ञा देते हैं इनके शरीर से जाओ यीशु के नाम से। प्रभु तूने आप इनकी दुर्बलता को ले लिया और बीमारियों को उठा लिया प्रभु, क्योंकि तू इनका पिता है प्रभु, तू इनसे प्यार करता है, इनका शरीर तेरे लिए बहुत कीमती है। तेरा वचन कहता है कि अपने शरीरों को जीवित और बहता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। प्रभु धन्यवाद, आपने स्वस्थ किया, भला चंगा किया, धन्यवाद करते हैं। हर एक जन इस समय स्वस्थ है प्रभु, धन्यवाद। छोटे बच्चे यीशु के नाम से चंगे हो जाएं, हर एक बीमारी छोटे बच्चों के शरीर से, नौजवानों के शरीर से, बहनों के, भाइयों के शरीर से निकल कर चली जाए यीशु के नाम से। थैंक यू फादर, धन्यवाद। जिन बहनों को ओवरी में प्रॉब्लम है, इसी वक्त इनकी ओवरी को हील होने की आज्ञा देते हैं। इनके हार्ट को, इनकी किडनी को, लिवर को, लंग्स को, पैनक्रियाज को, इंटेस्टाइन को हील होने की आज्ञा देते हैं। इनकी आंखों को, इनके कानों को, इनके मुंह को चंगा होने की आज्ञा देते हैं। इनके प्रभु जो बहुत ज्यादा हेयर फॉल हो रहे हैं, उस बाल के झड़ने को यीशु के नाम से हम बंद होने की आज्ञा देते हैं। जहां कहीं भी घाव है, चोट है, उसे हम दूर होने की आज्ञा देते हैं यीशु के नाम से। थैंक यू फादर. आज के दिन में जहां कहीं तेरे लोग जाएं यीशु के नाम से इनका जाना प्रभु सफल हो और ये आशीष पाएं और दूसरों के लिए आशीष का कारण हो। पिता जिस काम पर यह हाथ लगाएं वो काम सफल हो। रु-, रुकावटें यीशु के नाम से दूर करते हैं। पिता आपके, आपके लोग जो कर्जे में हैं, जो जरूरतें पूरी नहीं हो पा रही, उनकी प्रभु कमाई में बरकत नहीं है, प्रभु यीशु ये निश्चय अपनी कमाई को खाने पाए और इनका जो कर्जा है यीशु के नाम से उसे आज्ञा देते हैं, इनके जीवन से जाओ यीशु के नाम से। थैंक यू फादर. जो एडिक्शन में है, बुरी संगति में है, जिनके पास कुछ भी नहीं है प्रभु यीशु मसीह आप उनकी सुधि इस समय ले रहे हैं प्रभु, और आपने हर एक को आशीषित किया है पिता। तेरा वचन कहता है मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा और कभी नहीं त्यागूंगा। धन्यवाद करते हैं, आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुना। हर एक जन जो हमारे साथ में शुरू से लेकर अंत तक इस प्रार्थना में बने रहे प्रभु धन्यवाद, आपने उन्हें आशीष दी, उन्हें बढ़ाया और सफल किया पिता। और हर एक जन को तसल्ली, विश्राम और आनंद और सामर्थ्य से भरा प्रभु, धन्यवाद करते हैं। और जितने भाई बहनों का आज जन्मदिन है, धन्यवाद पिता, एक नया साल उनके जीवन में जोड़ा है। बीते साल आपने एक एक पल, एक एक क्षण में संभाला, इस नए साल में भी अपनी पंखों की आड़ में ले, सुरक्षित करे, सपनों को पूरा करे और तेरी उपस्थिति में तेरे लोगों को चलने में मदद सहायता करे। आज जितनों ने रिक्वेस्ट दिया, धन्यवाद अब्बा, आप हर एक की प्रार्थना को आपने उत्तर हाँ आमीन में दिया, धन्यवाद करते हैं। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।